नेक्स्ट गुड मॉर्निंग चलिए चैप्टर नंबर टेन इसमें हम स्टार्ट करेंगे Indian bio biodiversity diverse landscape. तो इसमें हम समझेंगे Indian biodiversity के बारे में। इंडिया में जो बायो मेगा इंडिया जो है एक मेगा मेगा डाइवर्स कंट्री है, जहाँ पे biodiversity रिचनेस है वो बहुत ज़्यादा है ट्रेडिशनल ट्रेडिशनल लेवल पे। और ये जो है इंडिया का लैंड जो है 2.4 परसेंट है पूरे वर्ल्ड का, और इसमें जो इंडिया की लगभग अकाउंट करता है जो 7 परसेंट रिकॉर्डेड स्पीशीज़ जो हैं वो सपोर्ट करती है almost 18 percent of human population को। और जो स्पीशीज़ रिचनेस है इंडिया का जो रैंक है वो सेवेंथ है इन मैमल्स, मैमल्स में सेवेंथ है, नाइन्थ में मैमल्स में सेवेंथ है, बर्ड्स में नाइन्थ है और फिफ्थ जो है रेप्टाइल्स में। मतलब पूरे दुनिया में जितने मैमल्स पाए जाते हैं उसमें से सेवन सेवेंथ जो है वो इंडिया में है, और बर्ड्स जितनी है उसमें नाइन्थ बर्ड इंडिया की है, और जो रेप्टाइल्स है उसमें फिफ्थ फिफ्थ जो रेप्टाइल है। जो जो सिफेलिक सिफेलिक क्लाइमेटिक और जो टोपोग्राफिकल कंडीशंस हैं वो वाइड रेंज ऑफ इकोसिस्टम और हैबिटाट जो है forest, grass land, wetland, coastal और जो marine ecosystem desert in India, ये ग्रेटर biodiversity यहाँ पे पाई जाती है। इंडियन इंडिया में रिप्रेजेंट करते हैं जिसमें टू रिम्स हैं। टू इंडिया में जो biodiversity है वो टू रिम्स हैं, फाइव बायोम्स हैं, टू रिम्स हैं, फोर बायोम फाइव बायोम्स हैं और टेन बायो जोग्राफिकल जोन्स हैं। Twenty five twenty five bio geographical provinces हैं। तो पहले दो रिम्स हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। रिम्स जो हैं ये बायो जियोग्राफिक रिम्स हैं जो लार्ज स्पेशियल रीजन होते हैं विद इन the with in जहाँ पे with in the ecosystem share करते हैं ब्रॉडली सिमिलर, जिसमें बायोटा रिम जो है ये कॉन्टिनेंट या फिर सब कॉन्टिनेंट साइज़ का एरिया हो सकता है जो यूनिफाइंग करता है feature of geography of flora and fauna, जहाँ की ज्योग्राफी लगभग इंडिया का जो रीजन है वो कंपोज टू रिम्स, जिसमें क्या कहते हैं Indian Himalayan region represent by Palearctic rim, पूरा हिमालयन रीजन सुलेमान रेंज से लेके और पूरा अराकान योमा तक ये जो पूरा रीजन है ये पहला। दूसरा है rest of the subcontinent represented by Malayan rim, दूसरा मलायन रिम वाला है। तो इसमें हमें बताया है कि जो वर्ल्ड है वो टेक्टोनिक प्लेटों से मिलके बना है। तो टेक्टोनिक प्लेट में जो इंडियन प्लेट है वो वो एक रिम और जो मलायन वाला प्लेट है उस पर। अब जो eight territorial eight terrestrial biogeographic rims हैं, पहले उसमें नी, नियरैक्टिक रिम है, पैलिरियाक्टिक रिम है, एफ्रो ट्रॉपिकल रिम है, इंडो मलायन रिम है, ओशियाना रिम है, ऑस्ट्रेलियन रिम है और एंटार्क्टिक रिम है, नियो ट्रॉफिक रिम है। ये ज़्यादातर प्लेट के अकॉर्डिंग हैं।
दूसरा ये जो तो मैंने रिम पहला बताया, दूसरा है biome of India. Biome of India में जो है, जो टर्म बायोम है, इसका मतलब मेन ग्रुप जो प्लांट और एनिमल का है, वो सर्टेन क्लाइमेटिक पैटर्न जो ऐसा एरिया जहाँ पे सर्टेन क्लाइमेट पैटर्न पाया जाता है। इसमें एनिमल्स, वेजिटेशन और सॉइल इंटरेक्ट करते हैं आपस में। प्लांट और एनिमल जो होते हैं लीव करते हैं उस एरिया में, अडेप्ट करते हैं उस एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग। फाइव बायोम बताए गए इंडिया में। पहला है tropical humid forest, tropical humid forest. दूसरा है ट्रॉपिकल ड्राई या डिसीजियस फॉरेस्ट, जिसमें मानसून फॉरेस्ट कह सकते हैं। तीसरा है वार्म डेजर्ट और सेमी डेजर्ट। चौथा है कॉनिफोरस फॉरेस्ट और पांचवा है alpine forest. Bio geographical zone, तीसरा है बायो जियोग्राफिकल जोन, इसमें पहला है ट्रांस हिमालयाज, दूसरा जो है हिमालयाज बताया जा रहा है, तीसरा जो डेजर्ट है और चौथा जो है सेमी एरिड, पांचवा वेस्टर्न घाट्स, वेस्टर्न घाट्स और छठा डिकेन पेनिनसुला पूरा है, सेवेंथ गंगेटिक प्लेन है और एट जो है कोस्टल्स हैं, कोस्ट्स हैं और नाइन्थ जो है नॉर्थ ईस्ट रीजन पूरा और टेन जो है आइसलैंड। इस तरीके से ये पूरे bio geographic zones of India बताएँगे। जो बायो जियोग्राफी है, बायो जियोग्राफी डील करती है कि जो ज्योग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन है प्लांट और एनिमल्स का, और ये टेन बायो जियोग्राफिकल जोन्स हैं जो डिस्टिंग्विश करते हैं क्लियरली इन इंडिया। और ये जो है जिसमें पहला है ट्रांस हिमालयन, ट्रांस हिमालयाज जो है वो एक्सटेंशन है टिबेटियन प्लेटू का। ये ट्रांस हिमालयन जो है वो एक्सटेंशन है टिबेटियन प्लेटू जो हार्बर करता है हाई एल्टीट्यूड, बहुत ऊँचे ऊँचे एल्टीट्यूड है, कोल्ड डेजर्ट है लद्दाख और लाहौल स्पीति हिमाचल प्रदेश में, इसमें लगभग 5.7 परसेंट जो कंट्री का लैंड मास है। दूसरा है हिमालयाज़, हिमालयाज़ जो इंटायर माउंटेन चेन है जो नॉर्थ वेस्ट, नॉर्थ वेस्ट से नॉर्थ वेस्ट से नॉर्थ ईस्ट तक आती है और ये लगभग डाइवर्स रेंज है बायोटिक प्रोविंस, प्रोविंस और यहाँ पे बायोम जो है 7.2 percent of country's land mass. तीसरा जो डेजर्ट है जो एक्सट्रीमली एरिड एरिया है west of the Aravalli hills range और जो कंप्राइज करता है both salty desert of Gujarat और जो सैंड डेजर्ट है राजस्थान का 6.9 percent of the country's land mass. अब जो semi arid, semi arid, semi arid area है जो जोन बिटवीन डेजर्ट और जो डेक्कन प्लेटू है, इंक्लूड करता है अरावली हिल्स जिसमें range 15.6 percent of the country land mass. पांचवा है वेस्टर्न घाट। वेस्टर्न घाट जो है जहाँ पे हिल रेंज और जो plains running along the western coast line south of the Tapti, south of Tapti river और ये कवर करते हैं extremely diverse range of biotic provinces. Biome जो है इसका 5.8 परसेंट कंट्री की लैंड मास का है। डेक्कन पेनिनसुला जो है लार्जेस्ट है लार्जेस्ट है जोन और ये कवर करता है सदर्न और जो south central plateau with a predominantly deciduous vegetation जिसमें 4.3 परसेंट जो है कंट्री का लैंड मास। जो गंगेटिक प्लेन है जो डिफाइन किया जाता है बाय गंगा रिवर सिस्टम और ये जो, ये जो है था प्लेन्स और रिलेटिवली होमोजीनियस होता है 11 परसेंट जो है कंट्री का लैंड मास। जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया है ये प्लेन जो है नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट इंडिया जो है जो प्लेन्स और नॉन हिमालयन हिल हैं ये रेंज करते हैं नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया और जहाँ पे वाइड वेरिएशन देखने को मिलता है vegetation 5.2 percent of the country's land mass. जो आइलैंड्स हैं Andaman Nicobar in in the Bay of Bengal जो हाईली डाइवर्स हैं set up of biomes point zero zero three percent of country's land mass. फिर टेंथ है जो कोस्ट जो कोस्ट हैं जो लैंड जो कोस्ट है लार्ज कोस्ट लाइन जो डिस्ट्रीब्यूटेड हैं बोथ जो वेस्ट और ईस्ट में जो distinct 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 difference between the two जो लक्षद्वीप आइलैंड्स हैं वो इंक्लूड किए जाते हैं इन सभी में जो परसेंट एरिया है वो भी नेग्लिजिबल है। बायो जियोग्राफी जो डिवाइड होती है वो दो ब्रांच में, पहला है फाइटो जियोग्राफी जो प्लांट ज्योग्राफी होती है जो डील करती है उनका प्लांट की ओरिजिन डिस्ट्रीब्यूशन और जो इन्वायरमेंटल इंटरेक्शन हो रही है प्लांट के साथ। दूसरा जो है जियो ज्योग्राफी ये डील करता है विद the migration और जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है एनिमल्स का। जो डी वाला है जिसे बायोजियोग्राफिक प्रोविंस कहते हैं, बायोजियोग्राफिक प्रोविंस जो होते हैं इकोसिस्टमेटिक और bio sub division of rims India जो है डिवाइड किया गया 25 बायो जियोग्राफिक जोन्स में। अब ये जो बायो जियोग्राफिक क्लासिफिकेशन इंडिया की है वो रो, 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 रोडगर और पनवार के द्वारा की गई थी 1988 में और ये इन्होंने 10 बायो जियोग्राफिक जोन बताया था। बाद में इसको 25 बायो जियोग्राफिक प्रोविंस बताया था। जो क्लासिफिकेशन है वो डन करी गई यूजिंग वेरियस जो फैक्टर हैं, चाहे वो एल्टीट्यूड ऊंचाई को लेके हो, मॉइस्चर को लेके हो, टोपोग्राफी को लेके हो, रेनफॉल और जो बायो जियोग्राफिक जोन है ये यूज़ करे जाते हैं as a basis for planning of planning wild life wild life protection protected area in India. अब जो क्या कहते हैं जो जो क्या कहते हैं बायो जियोग्राफिक जोन्स हैं और जो बायो जियोग्राफिक प्रोविंस है इंडिया में, पहला है बायो जियोग्राफिक जोन जो ट्रांस हिमालयाज, इसमें इसमें 25 जोन आते हैं ट्रांस हिमालय में। पहला इसमें है Himalayan Ladakh, Himalayan Tibet, Himalayan Himalayan Sikkim. Himalayan दूसरा आता है नॉर्थ वेस्ट, फिर आता है वेस्ट, फिर सेंट्रल ईस्ट। फिर इंडियन डेजर्ट में थार और कच्छ, सेमी डेजर्ट में पंजाब और गुजरात, वेस्टर्न में मालाबार और वेस्टर्न घाट, डेक्कन में central highland, Chota Nagpur plateau, eastern highland, central highland और इस तरीके से डेक्कन साउथ।
गंगेटिक प्लेन में उत्तर प्रदेश, उत्तर गंगेटिक प्लेन और लोअर गंगेटिक प्लेन कोस्ट में, west coast, east coast, Lakshadweep, north India में ब्रह्मपुत्र वैली और नॉर्थ ईस्ट हिल्स में आइलैंड में अंडमान निकोबार। अब ये जो फौना है, जो पूरा फौना जो है, फौना मतलब एनिमल्स, एनिमल को दो पार्ट में डिवाइड किया गया, एक वर्टिब्रेट और इनवर्टिब्रेट। वर्टिब्रेट जो होते हैं, वर्टिब्रेट में फिश, एम्फीबियन, इसको परम से याद कर सकते हैं, पी फॉर फिशेज, फिश को फिशीज कहते हैं, परम P A, A for amphibian, R for reptiles, A for Aves bird या फिर एम फॉर मैमल्स। इनवर्टिब्रेट में हमारे Annelida, Mollusca, Annelida, Mollusca, Arthropoda, arachnids, Echinodermata और प्रोटोजोन्स आते हैं। अब जो सबसे पहले हमारा है वर्टिब्रेट्स। वर्टिब्रेट्स उनको कहते हैं जिनमें क्या कहते हैं, जो नोटोकॉर्ड होती है वो आगे चल के बैकबोन में बन जाती है और spinal cord, spinal cord, spinal column पाया जाता है। एक बैकबोन जो एक बैक वर्टिब्रल कॉलम जिनमें वर्टिब्रल कॉलम जो होते हैं आगे चल के बैकबोन या फिर स्पाइनल कॉलम बनता है। वर्टिब्रेट जो होते हैं मोस्टली एडवांस ऑर्गेनिज्म हैं अर्थ पे, और जो वर्टिब्रेट हैं ये only very small percentage of small percentage हैं ऑल एनिमल्स के, लेकिन इनका साइज जो मोबिलिटी है वो डोमिनेंट है ओवर the environment. इसमें बहुत सारे जितने भी ये वर्टिब्रेट में आते हैं, हमारा पहले फिशेज आती हैं। फिशेज जो होती हैं कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स होती हैं। कोल्ड ब्लडेड जो अपना कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स ऐसे एनिमल्स होते हैं जिनका जो अपने बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन नहीं कर पाते हैं, तो और लीव इन वाटर, इसलिए वाटर में रहते हैं, और जो ब्रीथ करते हैं वो गिल्स के द्वारा, not lungs, have scales और फिन्स, ले एग्स। एम्फीबियन जो होते हैं ये भी कोल्ड ब्लडेड होते हैं, ये भी बॉडी टेम्परेचर मेंटेन नहीं कर पाते, इसलिए लैंड और वाटर दोनों पे रहते हैं, और वेब्ड फीट होती है, breathe with lungs, skin, lung और गिल्स के द्वारा, और मॉइस्ट स्किन होती है, स्किन्स के भी करते हैं, फोर लेग्स होते हैं और इस तरीके से ले एग्स। उसके बाद हमारा आता है रेप्टाइल। रेप्टाइल कोल्ड ब्लडेड होता है ये भी, और ये स्केल्स होती हैं, ड्राई स्किन होती है, यूजुअली लेग, फोर होल्स होते हैं और फोर लेग्स। और एव्स जो होते हैं वार्म ब्लडेड होते हैं, इनमें फीदर्स और विंग्स होती हैं, ले एग्स और टू लेग्स और ear holes instead of ear. Mammal जो होते हैं ये जो बर्ड्स हैं और जो मैमल हैं ये दोनों वार्म ब्लडेड, ये अपने बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन कर सकते हैं, इन इसके लिए डिफरेंट डिफरेंट मैकेनिज्म हैं। मैमल्स में वार्म ब्लडेड फर हो, हेयर, हेयर होते हैं और फर होता है स्किन के नीचे, बर्थ यंग वंस को देते हैं, मैमल मदर नर्स करती हैं यंग वन को विद मेल को, और जो ब्रीथ विद लंग्स, और जो mammal live on land have four legs, जिसमें दो लेग दो आर्म्स होते हैं, ईयर टू स्टिक आउट।
इनवर्टिब्रेट में जो इनवर्टिब्रेट होते हैं इनमें कोई बैकबोन नहीं होती। 98 परसेंट जो एनिमल्स स्पीशीज़ हैं वर्ल्ड में वो इनवर्टिब्रेट हैं, दो परसेंट जो हैं वो वर्टिब्रेट हैं। इनवर्टिब्रेट जो होते हैं उनका इंटरनल स्केलेटन जो होता है नहीं होता है और उनके अंदर बोन्स भी नहीं होती हैं। जो बहुत सारे वर्टिब्रेट हैं उनके अंदर बॉडी फ्लूइड जो होता है हाइड्रो इस हाइड्रो स्टैटिक स्केलेटन होता है। और ये जो होते हैं जेलीफिश या फिर वॉर्म, बहुत सारे बहुत से ऐसे भी हैं जिनका हार्ड आउटर स्केल पाया जाता है, जैसे कि इंसेक्ट और क्रस्टेशियंस, मतलब इनके अंदर बॉडी के अंदर बोन नहीं होती। ये सभी आप देख रहे हैं वर्टिब्रेट्स में animal without backbone, protozoans, annelid, mollusca, echinodermata, crustacean, arachnid और ये सब इंसेक्ट। पहले एनिलिडा, एनिलीडा, एनिलीडा होता है जिसमें केचुआ एचुआ आता है, केचुआ है, लीच है। इनकी जो बॉडी, इनकी जो बॉडी होती है सेगमेंटेड होती है। आपने देखा हो केचुआ रिंग रिंग के चलता है बहुत धीमे धीमे, और इसलिए वेल डेवलप्ड इंटरनल ऑर्गन्स। देखिए पहली बार इस केचुए के अंदर हार्ट ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम इसी के अंदर आया था, हार्ट भी इसी में होता था। और ये almost everywhere in the world. और एनिलीडा में जो अर्थवॉर्म है ये बेस्ट फ्रेंड भी कहा जाता है फार्मर्स का। They do not have any limbs, limbs नहीं होते अर्थवॉर्म, लीच और राउंड वॉर्म। मोलस्का जो ऐसे ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। मोलस्का जो पर्ल्स, जितने भी पर्ल्स पाए जाते हैं वाटर में, ओशंस में, ये सब वही, वही हैं जो सी पीप होते हैं, पाई, पाइला जो ये मोलस्का होते हैं सॉफ्ट होता है, जो पंडित जी शंख बजाते हैं वही वाले हैं एनिमल्स ये। मोस्ट मोलस्का जो होते हैं सॉफ्ट स्किन, स्किन होती है लाइक ऑर्गन, ऑर्गन और ये कवर होते हैं with hard out outside skin. और कुछ जो होते हैं वो लैंड पे भी रहते हैं, जैसे स्नेल और स्लग हैं। जो मोलस्का लीव इन वाटर और जिसमें oyster, mussel, mussel, clam, squid और ऑक्टोपस। इकाइनोडर्मेटा, इकाइनोडर्म होते हैं, ये मरीन एनिमल्स होते हैं जो ओशन में रहते हैं और मोस्ट जो होते हैं इनके आ, इनके बॉडी पे आर्म्स या फिर स्पाइंस मतलब स्पाइक्स निकली रहती हैं जो रेडिएट करती हैं सेंटर ऑफ द बॉडी. और फिर ये जो इकाइनोडर्म होते हैं इसमें सी स्टार, सी आर्चिन और सी डॉलर और सी कुकुम्बर खीरे नुमा होता है। प्रोटोजोअन जो होते हैं सिंगल सेल्ड एनिमल्स हैं जो स्मॉलेस्ट होते हैं एनिमल्स में, और ये प्रोटोजोआ जो होते हैं बहुत ही छोटे होते हैं और ये बहुत ज़्यादा डिजीज़ कॉज करते हैं, चाहे वो प्रोटोजोअन्स में वो कहते हैं ट्रिपैनोसोमा हो, चाहे कहते हैं प्रोटोजोआ, प्रोटोजोआ प्लास्मोडियम हो। They they do breathe may and reproduce multi nucleate, जैसे अमीबा हो गया, पैरामीशियम हो गया, फ्लेज, फ्लेजिल, फ्लेजिला पाए जाते हैं उसमें, यूग्लीना हो गया, ये सभी क्या होते हैं इसमें। आर्थ्रोपोडा जो होते हैं ये वर्ल्ड के सबसे, आर्थ्रोपोडा जो सबसे लार्जेस्ट फाइलम है, इसमें लिम्स हो, जो होती हैं जॉइंटेड होते हैं और इसमें ये कॉकरोच वाले जितने भी आते हैं, कॉकरोच जितने भी कीड़े पकौड़े होते हैं, इनमें क्या होता है एक्सोस्केलेटन होता है। एक्सोस्केलेटन मतलब उनके बॉडी के बाहर, जैसे आप कॉकरोच में जो बाहर देखते हैं ब्राउन कलर का, वही उसका एक्सोस्केलेटन होता है। अंदर जो होता है सॉफ्ट होता है। तो वो एक्सोस्केलेटन हार्ड और एक्सटर्नल स्केलेटन, इसमें क्रस्टेशियंस, इंसेक्ट या फिर आर्क्रेनिट्स आते हैं। जो यहाँ पे इसके अंदर तीन ग्रुप हैं। पहला है क्रस्टेशियन। क्रस्टेशियन जो होते हैं ओशन या वाटर में रहते हैं, और जो क्रस्टेशियन होते हैं उनका भी hard external scale which protect their body. और ये जो क्रस्टेशियन जिसमें क्रैब केकड़ा होता है और लोबेस्टर होते हैं, बैनकल होते हैं, इंसेक्ट उनको कहते हैं। इसमें भी एक्सोस्केलेटन कवर करता है एंटायर बॉडी। और ये जो इंसेक्ट की बॉडी होती है तीन बॉडी पार्ट होते हैं, छः लेग्स, तीन बॉडी पार्ट होते हैं, छः लेग्स होते हैं। और एंटीनी, एंटीनी इंसेक्ट में एंटीना देखे कॉकरोच जो, जो ये जो जैसे मक्खी है उसमें आप देखिएगा उसके दो छोटे छोटे एंटीना होते हैं। कॉकरोच के भी दो एंटीना होते हैं जिससे वो इधर उधर टैली करता रहता है। जो इसमें बटरफ्लाई में भी तो beetle, butterfly, moth, dragon fly, bee, wasp, इन सभी ये सब मियाट्स, प्रेइंग मैंटिस, ये सब इंसेक्ट हैं। आर्कनिट जो होते हैं ये स्पाइडर, स्कॉर्पियन, टिक्स होते हैं और इनमें do not antennae. तो याद रखो एंटीना किसमें होते हैं, वो इंसेक्ट कहलाते हैं जिसमें एंटीना नहीं होते, आर्कनेट कहते हैं। और इसमें दो बॉडी पार्ट्स होते हैं, फोर लेग्स होते हैं। अब फ्लोरा डाइवर्सिटी, जो ये तो एनिमल्स की डाइवर्सिटी थी। अब फ्लोरा डाइवर्सिटी में जो इंडिया की रैंक टेंथ है इन द वर्ल्ड और फोर्थ है एशिया में, मतलब पूरे वर्ल्ड में हर चौथा जो, हर दसवां जो प्लांट है वो इंडिया का है। और जो इस रिप्रेजेंट करता है लगभग ग्यारह परसेंट जो है वर्ल्ड की फ्लोरा डाइवर्सिटी इंडिया में पाई जाती है। अब जो प्लांट डाइवर्सिटी है उस वो थोड़ा बड़ी रेंज है और उसके बारे में समझते हैं कि प्लांट डाइवर्सिटी जो होती है कैसे होती है। प्लांट डाइवर्सिटी में दो टाइप के प्लांट होते हैं। एक ऐसे प्लांट, प्लांट, प्लांट होते हैं जिनकी सेल या टिश्यू जो है हाईली ऑर्गेनाइज्ड होती हैं, हाईली ऑर्गेनाइज्ड होती, हाईली ऑर्गेनाइज्ड होती हैं। और ऐसे, और एक ऐसे प्लांट होते हैं जिनमें प्लांट, प्लांट में सेल और जो टिश्यूज़ होती हैं हाईली ऑर्गेनाइज नहीं होती हैं। जिस, जिनमें हाईली ऑर्गेनाइज नहीं होती हैं उसमें आप देख सकते हैं कि सबसे पहले एल्गी आता है। एल्गी जो होती है उसमें थैलस नुमा स्ट्रक्चर होता है और फिर आता है फंग, फंगस, और उसके बाद आता है bacterial, bacterial, bacteria, bacterial lack chlorophyll. तो एल्गी फंजाई जो होती हैं वो क्लोरोफिल उनमें नहीं होता है, बैक्टीरिया में भी, और एल्गी जो होती है उसमें क्लोरोफिल होती है। अब ये जो होते हैं इनको ये हाईली स्पेशलाइज्ड टिश्यू नहीं होती, लेकिन जो ऐसे स्पेशलाइज्ड टिश्यू होते हैं उनको उसमें भी दो टाइप की, एक वस्कुलर प्लांट और एक नॉन वस्कुलर। वस्कुलर जो होते हैं जिसमें जाइलम फ्लेम होता है जो वाटर, वाटर फूड कंडक्ट करते हैं, तो इसमें ब्रायोफाइटा और ब्रायोफाइटा आते हैं जिनमें वस्कुलर टिश्यूज़ नहीं होती हैं। ये इसमें ब्रायोफाइट जिसमें उसके एग्जांपल लिवरवर्ट या मॉसेस, जो वस्कुलर टिश्यूज़ इसमें होती हैं उसमें भी दो टाइप के हैं, एक स्पोर जो बनाते हैं, एक स्पोर नहीं बनाते हैं, वो सीड बनाते हैं, स्पोर की जगह सीड बनाने लगे। एक्चुअली में जो पहले स्पोर थे वही आगे चल के सीड बन गए। स्पोर जो इसमें टेरिडोफाइट्स होते हैं जिसमें फर्न्स हॉर्टेल होते हैं, और जो वस्कुलर प्लांट में जो इस सीड बनाते हैं उसमें भी दो हैं, एक सीड जो कवर होते हैं और जो एक सीड कवर नहीं होते। जो सीड कवर होते हैं, जो कवर नहीं होते उनको जिम्नोस्पर्म जिसमें कॉनिफर्स आते हैं, और जो सीड में कवर होते हैं जैसे कि एंजियोस्पर्म जो भी फ्लावरिंग प्लांट है, जिसमें आप फ्लावर देखिएगा कि वो क्या है, एंजियोस्पर्म है और वो वस्कुलर प्लांट है। अब जो इम्पोर्टेंट फ्लोरल ग्रुप हैं इंडिया में उसमें एल्गी, एल्गी जो है तीन टाइप की होती है, एक ग्रीन एल्गी होती है, एक ब्लू एल्गी होती है, एक रेड एल्गी होती है। जो ग्रीन नॉन डिफ्रेंशिएटेड प्लांट होते हैं, नॉन डिफ्रेंशिएटेड ऑर्गन्स जो होते हैं उनको जो ऑन एल्गी आप देखे होंगे जहाँ पे पानी बहुत देर तक रुका रहता है, एल्गी लगने लगती है, काई जिसे कहते हैं। इसमें कोई रूट नहीं होती, स्टेम भी नहीं होती, लीफ नहीं होती, लेकिन छोटे छोटे ऑर्गन उसी नुमा होते हैं और ये पजेस करते हैं क्लोरोफिल और ये ग्रो करते हैं वाटर और मॉइस्ट में। फ्रेश वाटर में भी जो एल्गी ग्रो करते हैं और ब्लू ग्रीन एल्गी जो कलर होता है वो मरीन में देखा जाता है, रेड और ब्राउन भी होते हैं। इसमें ऑटोट्रॉफिक प्लांट और बहुत सारे मैन्युफैक्चर करते हैं अपना फूड। फंजाई जो non green non differentiated plant है, नॉन डिफ्रेंशिएटेड प्लांट माना जाता है और ये टोटल जो एब्सेंस होती है क्लोरोफिल फंजाई, ये ग्रो करते हैं आइदर डेड पे या फिर जो सड़ी गई चीज़ें रोटन ऑर्गेनिक मैटर पे, सेप्रोफाइट या फिर लीव करते हैं पैरासाइट पे या फिर दूसरे की बॉडी पे, जिसे होस्ट कहते हैं। मोल्ड और जो मशरूम है ये सिमिलर एग्जांपल हैं जो सेप्रोफाइट के हैं और इनकी मैक्सिमम जो डाइवर्सिटी होती है फंजाई की वो वेस्टर्न घाट में देखने को मिलती है और ईस्टर्न हिमालयाज़ में। जो बैक्टीरिया है वो नॉन क्लोरोफेलस होता है इस माइक्रो ऑर्गेनिज्म और ये लीड करता है सेप्रोफाइट या फिर पैरासिटिक और जो ये पैथोजेनिक होता है। और जो सेप्रोफिटिक बैक्टीरिया होते हैं वो बेनिफिशियल, रादर बेनिफिशियल, सेप्रोफाइट जो होते हैं ज़्यादा बेनिफिशियल नहीं होते और जो सॉइल पे बॉर्न होते हैं और ये नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं और बहुत सारे यूज़ किए जाते हैं इंडस्ट्री में बैक्टीरिया से। लाइकेन जो होता है ये, ये एक टाइप का एसोसिएशन है जो कि फंगस और एल्गस, फंगस और फंगस और एल्गी का एसोसिएशन है और ये जो होते हैं ग्रीनिश, ग्रीनिश ग्रीन प्लांट होते हैं जो ग्रो करते हैं रॉक्स पे या फिर ट्री के ट्रंक पे या फिर डेड वुड पे। और ये जो लाइकेन्स होते हैं ये मैन्युफैक्चर करते, मैन्युफै-, इसमें एल्गी जो है खाना बनाता है और फंगस जो है न्यूट्रिएंट एब्जॉर्ब करके देता है। ये एक सिम्बायोसिस एसोसिएशन है और मोस्ट कॉमन जो है वेटलैंड में ये पाए जाते हैं और रेयर रिवर्स में भी मिलते हैं, स्ट्रीम में भी, not found on ground, ground में नहीं मिलते क्योंकि इनके नमी चाहिए। ब्रायोफाइट जो होते हैं प्लांट ऐसे होते हैं जिसमें डिफ्रेंशिएशन इनटू स्मॉल स्टेम, छोटी छोटी स्टेम और simple leaves but true roots इसमें नहीं आते हैं। इसमें लिवरवर्ड मॉसेज आते हैं और जो सेकेंड लार्जेस्ट ग्रुप है ग्रीन प्लांट का इन इंडिया, ये largely eastern in eastern Himalayas, north eastern India में वेस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट और वेस्टर्न हिमालयाज में मिलेगा। जो मॉसेज होते हैं लगभग ये इंडियन ब्रायोफोरा का, ब्रायोफोला का इसमें आते हैं लिवरवर्ड हॉटस्टोन। जो लाइवर्स टेरिडोफाइट पेट्रोफाइट्स ये जो होते हैं वेल डिफरेंशिएटेड होते हैं, जिसमें बॉड प्लांट की बॉडी जो होती है कंसिस्ट रूट स्टेम और लीव्स और ये पजेस करते हैं वस्कुलर बंडल जिसमें फ़ूड का ट्रांसमिशन हो सकता है। इसलिए ये क्या कहते हैं, थोड़ा ड्राई रीजन में भी उग सकते हैं और ये वाटर से दूर भी इसलिए इनको टेरेस्ट्रियल प्लांट कहते हैं और ये कहते हैं मॉइस्ट या फिर शेडी प्लेसेस पे ही ज़्यादातर उगते हैं सम ऑफ़ the aquatic नदी के किनारे या फिर इस टाइप से झील के किनारे। ये जो ग्रुप है इंक्लूड करता है वस्कुलर क्रिप्टोगैम्स जिसमें जो क्या कहते हैं मॉसेज हॉर्स टेल्स या फिर फंस आते हैं जो यूनिवर्सली डिस्ट्रीब्यूट होते हैं ऑल ओवर the world जो नॉर्थ इसमें नॉर्थ ईस्टर्न रीजन जो है हमारे हिमालयाज़ के, इसमें टेरिडोफाइट्स की रिच biodiversity मिलती है और साउथ इंडिया में ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट, नॉर्थ इंडिया में वेस्टर्न घाट। जिम्नोस्पर्म जो है, ये जिम्नो मतलब नेकेड और स्पर्म मतलब सीड तो इसमें सीड जो होते हैं नेकेड होते हैं और ये जो होते हैं सिंपल फ्लावर्स होते हैं विदाउट एसेसरी वोरल्स। इसमें स्टेमन और कार्पल्स नहीं remains aggregated in cones cone के फॉर्म में होते हैं मतलब स्टेमन और कार्पल अलग अलग नहीं होते हैं। ओव्यूल जो होता है प्रेजेंट होता है सरफेस ऑफ़ the carpel, लेकिन जो directly pollinated by pollen grains. यहाँ पे नथिंग लाइक ओवरी ओवरी के नुमा कोई स्ट्रक्चर नहीं होता है स्टाइल और स्टिग्मा जो होती है नेचुरली नो फ्रूट इसीलिए कोई फ्रूट नहीं होता है और जो साइकस पाइनस और नीटम है। पाइन जो है लार्जेस्ट फैमिली मेंबर है इसमें का नीटम और साइकस जो mostly confined north eastern north eastern region में ईस्टर्न और वेस्टर्न घाट में और अंडमान निकोबार में पाए जाते हैं। अब जो एंजियोस्पर्म है, एंजियोस्पर्म जहाँ पे भी आपको जिस प्लांट में फ्लावर दिख जाए वही समझो एंजियोस्पर्म। एंजियोस्पर्म जो होता है इसमें ये क्लोज सीडेड प्लांट होते हैं और इसमें जो प्लांट होते हैं वो लगभग फ्लावरिंग होते हैं और क्या कहते हैं इसे एसेसरी फ्लोरल्स होते हैं जिसे कार्पल या जिसमें कार्पल होता है, ओवरी स्टाइल स्टिग्मा होता है। बाद में इसमें स्टिमुलस होता, फर्टिलाइजेशन होता है ओवरी का और ओवरी जो होती है फ्रूट और ओव्यूल जो होते हैं सीड में कन्वर्ट हो जाता है। इसलिए सीड जो होते हैं remain with in the fruit, इसलिए जो फल के अंदर बीज होते हैं। अब जो क्या कहते हैं इंडिया में लगभग सेवन परसेंट जो वर्ल्ड के वर्ल्ड का वर्ल्ड का सेवन परसेंट जो फ्लावरिंग प्लांट है वो इंडिया में है। जो फ्लो फ्लोरल इंडमिज्म है, फ्लोर इंडमिज्म ऐसे प्लांट को कहते हैं, इंडमिक मतलब किसी एक एरिया में पाए जाते हैं और वहाँ पे बहुत तेज़ी से वो गायब हुए हैं। तो पेनिनसुलर इंडिया जो जहाँ पे इंक्लूडिंग वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट लगभग छब्बीस हज़ार स्पीशीज़ पाई जाती हैं। ईस्टर्न हिमालय और नॉर्थ ईस्टर्न रीजन जो है लगभग 2500 और जो नॉर्थ नॉर्थ ईस्टर्न हिमालय है आठ आठ सौ स्पीशीज़, अंडमान निकोबार लगभग दो सौ पचास स्पीशीज़। जो क्रॉप जेनेटिक डाइवर्सिटी एग्रीकल्चर जो है एक टाइप का डोमिनेंट ड्राइवर है जो मिस्ट कहते हैं इकोनॉमिक ग्रोथ इंडिया में डिपेंड करती है उसके ऊपर और जो large mosaic of distinct agro ecosystem है जो वेरिएशन जो बहुत सारे वेरिएशन आ रहे हैं इंडेफिक एडेपिक क्लाइमेटिक और जियोग्राफिकल फीचर जो है वो कंट्रीब्यूट करते हैं, जो डाइवर्स और क्रॉपिंग पैटर्न है और अक्रॉस द कंट्री. जो इंडिया का, इंडिया जो है सेवेंथ वर्ल्ड में है in the kind of contribution of species of agriculture animal husbandry. हर सातवां एनिमल, एनिमल जो है वो एनिमल हस्बेंड्री में इंडियन है, इंडियन ही एनिमल समझिए, और जो एग्रीकल्चर में स्पीशीज़ में भी सेवेंथ में है। जो India, India national gene bank है वो national bureau of plant, plant genetic resource Delhi में एन बी पी जी आर, मतलब national, national bureau of plant genetic resource जो कि नेशनल जीन बैंक है। नेशनल जीन बैंक मतलब पूरे जीन बैंक मैंने आपको बताया जहाँ पे बहुत सारी जीन्स को कलेक्ट किया जाता है। ये रिस्पॉन्सिबल है for conservation of unique accesses long term basis पे और जितने भी कलेक्शन होते हैं इन सभी सीड्स के। फिर है लाइव स्टॉक जेनेटिक डाइवर्सिटी जो इंडिया का वास्ट रिसोर्सेज है लाइव स्टॉक और पोल्ट्री का, इसके लिए भी वाइटल रोल है जो कि रूरल लाइवलीहुड का जो जो, जो गाँव के लोग हैं उनका जीवन यापन लगभग रूरल जितना लाइवलीहुड इसी पे डिपेंड करता है। और ये जो इंडिया की पॉपुलेशन, इंडिया का रैंक फर्स्ट है बफेलो, पूरे दुनिया में सबसे ज़्यादा बफेलो इंडिया में है। सेकंड जो है कैटल्स और गोट इंडिया में, थर्ड शीप इंडिया में, फोर्थ जो है डक और फिफ्थ चिकन और सिक्स जो है कैमल्स इन द वर्ल्ड. अब जो ये लाइव स्टॉक की पॉपुलेशन जो है इंडिया में और जो जेनेटिक रिसोर्स हैं फार्म एनिमल्स में इंडिया जो है रिप्रेजेंट करता है ब्रॉड स्पेक्ट्रम, जिसमें जो कैटल की ब्रीड है या बफेलो की, गोट की, शीप की, स्विन की, स्विन की, क्वींस की या फिर कैमल पोल्ट्री। जो ओवर द ईयर्स जो इंडियन इंडियन हस्बेंड्री है, कॉन्स्टिट्यूशन में भी हमारे लिखा है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन का फोर्टीन सेवन, फोर्टी सेवन कहता है, फोर्टी सेवन की, forty eight, sorry, forty eight कहता है कि हमें एनिमल और एनिमल हस्बेंड्री को प्रोटेक्ट करना चाहिए। तो एनिमल और जो एनिमल हस्बेंड्री है और जो इंटेंसिफाइड इन द इंडिया, ये क्या कहते हैं इंट्रोडक्शन ऑफ एग्जॉटिक ब्रीड, जो हम एग्जॉटिक ब्रीड लाते हैं उससे उसको क्रॉस कराते हैं और जो रिडक्शन हो रहा है टोटल जेनेटिक वेरिएबिलिटी जो पॉपुलेशन में साइज़ में मैनी लोकल ब्रीड्स, मेजॉरिटी जो पचासी परसेंट डोमेस्टिक लाइव स्टॉक इंडिया में है वो रियर करी जा रही है। Low in low input productivity, India का जो प्रोडक्टिविटी है बहुत कम है। वाइल्ड लाइफ जो इंडिया में है इसमें हिमालयन माउंटेन सिस्टम जो है, वेस्ट हिमालयाज जो है जिसमें लो रेनफॉल होती है, हैवी स्नोफॉल होती है, और ईस्ट जहाँ पे ईस्टर्न हिमालयाज हैं वहाँ पे हैवी रेनफॉल होती है, स्नोफॉल भी only at very high altitude, इसलिए वहाँ पे क्या कहते हैं बहुत ज़्यादा biodiversity देखने को मिलती है। फ्लोरा और फौना जो होता है बहुत हिमालयाज़ में डिफर करता है। हिमालयन फुट हिल्स जो हैं, जो नेचुरल मानसून एवरग्रीन और सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट हैं, डोमिनेट करते हैं स्पीशीज़ यहाँ पे साल, सिल्क, कॉटन ट्री या फिर जाइंट बॉम्बू, टॉल गैसी विडो और सवाना इन तराइन। वेस्टर्न हिमालयाज जो है हाई एल्टीट्यूड रीजन जो है जहाँ पे नेचुरल मानसून एवरग्रीन या फिर सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट या फिर रोडोडेंड्रॉन्स या फिर dwarf hill bamboo birch for, for Forest mixed with alpine फिर है ईस्टर्न हिमालयस जहाँ पे ओक मैंगोलियंस लोरल्स बर्चेस जो कवर होती हैं मॉसेज और फन को जो कॉनिफोरस फॉरेस्ट होते हैं पाइन फिर ईव और जो जुनिफर्स या फिर under growth of scrubby rhododendrons और जो ड्वार्फ बॉम्बू होते हैं रिचेंस मॉसेज ऑर्किड और अदर एपिफाइट्स डोमिनेंट होते हैं। जो पेनिनसुला पेनिनसुला में इंडियन सब रीजन में जो दो जोन होते हैं पेनिनसुला इंडिया और जो उसका एक्सटेंशन है इनटू the drainage basin पे गंगा रिवर सिस्टम में। डेजर्ट रीजन जो होता है राजस्थान का Thar of Indian desert. Peninsular India में जो होम, पेनिनसुलर इंडिया जो है होम है tropical most most deciduous deciduous to tropical dry deciduous जो स्क्रब वेजिटेशन है डिपेंड करता है upon the variation in the rainfall और जो ह्यूमिडिफिक ह्यूमिडिफाई रीजन होते हैं। अब जो फ्लोरा है नॉ जो साल ट्री नॉर्थ में और जो ईस्ट एक्सटेंशन है हाई रेनफॉल जहाँ पे पाई जाती है टीक और जो सदर्न प्लेटू में मोस्ट डोमिनेंट ट्री पाए जाते हैं। वेस्ट जो वेस्टर्न घाट है वहाँ पे एवरग्रीन वेजिटेशन होता है और यहाँ पे क्या कहते हैं एवरग्रीन हाँ ये ड्राई एरिया जो है राजस्थान का जो अरावली रीजन का वहाँ पे स्कैटर्ड है थॉर्नी स्कब स्कब स्पीशीज प्रीडोमिनेंट और जो फॉरेस्ट होते हैं वो भी more open savanna habitat type का पाया जाता है। इंडियन डेजर्ट जो है ये यूनिक है फ्लोरा और फौना का, यहाँ पे फ्लोरा जो थॉर्नी ट्रीज और जो रिड्यूस उनकी जो लीव्स होती है रिड्यूस की हो जाती हैं कैक्टाई और अदर जो है वो उनका मेन वो मेन प्लांट्स हैं। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट रीजन में ये लगभग वेस्टर्न घाट और नॉर्थ ईस्ट इंडिया में पाए जाएँगे। एक्सटेंसिव जो यहाँ पे ग्रास लैंड पाए जाते हैं और डेंसली फॉरेस्टेड गॉर्जेज हैं, एवरग्रीन वेजिटेशन जहाँ पे शोला शोला वन पाए जाते हैं इन the Nilgiris और जो शोला वन होते हैं ये अनामलाई और पलानी हिल्स पे, अनामलाई और पनानी हिल्स ये नीलगिरी के आगे हिल्स हैं। और ये जो रेन फॉरेस्ट हैं वेस्टर्न घाट के डेंस और लॉफ्टी ट्रीज़ हैं जहाँ पे स्पीशीज़ डाइवर्सिटी देखने को मिलती है। Mosses, ferns, epiphyte, orchid, lianas, vine, herbs, shrubs और ये डाइवर्स हैबिटेट और इबोनी ट्रीज़ जो प्रीडोमिनेंट हैं इन सभी जंगलों में और जो वैरायटी ट्रॉपिकल ऑर्किड पाया जाता है और stratification in rain rain forest rain forest में स्ट्रेटिफिकेशन देखने को मिलता है जहाँ पे very distinct three horizontal layers पाई जाती हैं। इसमें अंडमान निकोबार आइलैंड जो है ये भी होम है ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट का, जिसमें जाइंट डिप्टेरोकार्पस मिलता है, टर्मिनेलिया मिलता है, लैंगरस्टोमिया जो डोमिनेंट है, मैंग्रोव जो होते हैं वो डिस्ट्रीब्यूट होते हैं कोस्टल रीजन में। और जो ये मैंग्रोव मैंग्रोव स्वाम्स और जो सुंदरवन में मिलते हैं, सुंदरवन और और जो डेल्टा है गंगा का, ये ब्रह्मपुत्रा का दोनों का ज्वाइन करता है और फिर बंगाल में करता है। लेकिन यहाँ पे जो लोअर टाइडल जोन है वो पाइनियर है ट्री, जैसे सुन सोनारेट्रिया सीनिया और जो ये जोन है जहाँ पे राइजोफोरा बुल ग्यूरिया एक्सका से कैरिया क्रिप्रोपस जो फॉरेस्ट हैं, जिसमें लगभग सत्तर परसेंट जो मैंग्रोव फॉरेस्ट पाए जाते हैं। और यहाँ पे जो ये फॉरेस्ट सपोर्ट करते हैं फोनिक्स एसोसिएशन का, जो है विद एक्सकैरेरिया का, ये हेरिटेरिया जो फॉरेस्ट है हाईएस्ट प्रोपोर्शन है, जहाँ पे थिक अंडरग्राउंड ऑफ फोनिक्स और नीफा पाम्स पाए जाते हैं। इसी के साथ इस चैप्टर फिनिश होता है। Thank you.